ले गाई, कैसे हैं आप सब, I HOPE आप सब अच्छे हुँगे तो दोस्तो आज हम वुजूधें लखनो में और आपको एरपोर्ट का नजारा दिखाने वाले हैं तो दोस्तोब आप देख सकते हैं सामने ये हैं लखनो की METRO TREN दोस्तों अब हम आपको लेके चलते हैं आगे की तरफ ये रास्ता देखिया अंदर की तरफ जाता है और आप किनारे पे देख सकते हैं ये मेट्रो टेंड का काम चालो है और फिलाल और पुराना एरपोर्ट का रास्ता जो बंद कर दिया गया है आप मेरे दोनों तरफ देख सकते हैं और यहीं से यह नए एरपोट की तरफ अंदर जाता है जो जिसका नाम चауд Undry executing एरपोट है हम आपको अंदर की तरफ लेके चलते हैं और अंदर का कुछ नजारा दिखाने की कोशिश करते हैं बने रहे हैं हमारे साथ वीडियो के एंड तक तो चलिए दोस्तों ये रहा हमारा आपके सामने और ये आपके सामने आपके सामने आप देख सकते हैं ये रहा हमारा एरपोर्ट चौधरी चरण सिंग एरपोर्ट लखनाव और आपको यहां से लेके चलते हैं कुछ नजारे द जी हाँ दोस्तों आप देख सकते हैं ये रहा हमारा एरपोर्ट और यहीं से जाने का रास्ता है और ये ट्रॉली है दोस्तों सामान रखने के लिए और अपना सामान रखके आगे की तरफ चलते हैं और ये रहा आपके सामने एरपोर्ट के कुछ नजारे फुल वियू देख सकते हैं आप एरपोर्ट का यहीं से दोस्तों यहीं से जाने के लिए यहीं से डिपार्चर है और दोस्तों आपके सामने आप बिल्कुल देख सकते हैं यह है सिल्फी पॉइंट हिंदे में लिखा हुआ है दोस्तों Silfie point का आप नाज़ा देख सकते है और दूसरे साइड में ये रहा आपका English में लिंदीच में लिका हुआ है ये भी Silfie point है दोनों पास पास में ही है आप चाहे इस तरफ से जाहे उस तरफ से आप Silfie ले सकते हैं दोस्तों और यह आप एरपोर्ट के सामने का नजारा जहां मेट्रो का काम चल रहा और यह स्टेचू है चोधरी चरण सिंग का स्टेचू बना हुआ है और ये सामने आपके जो रास्ता जाता है दोस्तों ये पुराने एर्पोर्ट की तरफ जाता है वो रास्ता बन कर दिया गया है तो यहां से गाड़ी जाती है पुराने एर्पोर्ट पे और दोस्तों आपके सामने ये है आने का रास्ता एराइवल यहीं से जी हां दोस्तों आप देख सकते हैं ये सामने ये आपके बिलकुल सामने ये है मेट्रो ट्रेन का इस्टेशन जो एर्पोर्ट पे बना हुआ है दोस्तों और ये रास्ता नया बन रहा है दोस्तों ये यही से एरपोर्ट से और स्टेशन पर जा सकते हैं दोस्तों और यह आपके सामने है मेट्रो इस्टेशन का फुल व्यू